शिक्षा और शेक्षिनिक संस्थानों में शासंद वारा लाखो रुपए खर्ज कर संस्थानों में आने वाले चात्रों को तमाम सुविदा देने की व्यवस्था की गई लेकिन इंदोर के देवी अहिल्या विश्व विध्यालय में शासन से मिले आदेशों और छात्रों की व्यवस्थाओं को लेकर कितना सजग है इसका ताजा उधारन बुधवार को देखने को मिला जहां एक विकलांग परिशान होता नजर आया यह दस्वीरे हैं A-plus का तमगा हासिल किये हुए इंदोर के देवी अहिल्या विश्व विध्यालय की जहां अली राजपुर का रहने वाला राजू विश्व विध्यालय में अपनी मार्कशीट में करेक्शन कराने के लिए पहुँचा था राजू को अधिकारियों तक पहुँचने के लिए जमीन पर चल कर आना पड़ा क्योंकि देवी अहिल्या विश्व विध्यालय में निर्बाद परिशर मुखे द्वार पर है ही नहीं दरसल बीते दिनों प्रशासन की और से लगभग सभी कार्यालयों में निर्माता परिशर बनाने के दिशा निर्देश जारी किये गए थे साथ ही ऐसे व्यक्ति जो अपने पैरों से चल कर अधिकारियों तक ना पहुँच सके उनके लिए विशेश तोर से ट्रॉली रखने की बाद भी कही गई थी लेकिन उसके बाद आदेशों का कितना पालन किया गया यह आप स्वयम तस्वीरों में देख सकते हैं निर्बादा परिशर होने की बात कही थी आदी कारियों ने यहां पे कुछ च्येयर बगेरा नहीं मिले आपको हालांकि इस मामले में जब हमने कुलपती प्रोफेसर रेणुजेन से बात की तो उन्होंने अफसोस जटाते हुए आगामी एक सब्ताहा में केंपस में सभी बिल्डिंगों में निर्बात परिसर बनाने और ट्रॉली खरीदने के ततकाल आदेश जारी किये मुझे बहुत बुख है अगर आप ऐसी इसी बता रहे हैं तो पर यह हमारे भी ध्यान में है पहले भी इस पर एक दो बार चर्चा हुई लेकिन क्योंकि मुख्यद्वार के आग पास में कोई इस तरह की जगे नहीं थी लेकिन अभी हमने चर्चा की है तो उससे यह समझ में आए कि टेंप्रेरी रेम तो बनाई सकते हैं जिसको जब भी कोई इस तरह का छात रहेगा तो उसको लगा दिया जाए गार्ड के पास अवेलेबिल रहेगा उसको लगा लेंगे और अगर वो संपर करता तो गार्ड की मदद ली जा सकती थी पर आज आप ही की बाद से प्रभावित होकर आज ही से हम शुरू करवा रहे हैं दो-तीन दिन के अंदर वो टेंप्रेरी रेम भी बन जाएगा अब देखना यह होगा कि हमारे द्वारा उठाई गई इस खबर में कुलपती ने ततकाल निर्बाज परिसर बनाने और ट्रॉली खरीदने के आदेश दे दिये हैं क्या दिये गए आदेशों का पालन दिये गए समय में होता है या फिर राजु जैसे लोग अपनी मंजिल तक पहुँचने को लेकर इसी तरह परिश्रम करते देखे जाते हैं इंद और से शकिल सिकंदर की रिपोर्ट